हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यू Electronics. और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बासठ तिरासी होम थिएटर एम्पलीफायर का फुल वायरिंग करके दिखाएंगे। तो दोस्तों, ये जो Home Theater Board है, इसमें जो दोनों आईसी लगा हुआ है वो बासठ तिरासी है और ये बोर्ड सिंगल सप्लाई पे चलता है। जैसे कि आप होम थिएटर का बोर्ड जो जितना भी देखते हो बीस तीस का, वो डुअल सप्लाई पे चलता है, लेकिन ये Home Theater Board आपका जो है सिर्फ बारह वोल्ट से काम करेगा, मतलब सिंगल सप्लाई पे, ठीक है, क्योंकि इसमें बासठ तिरासी आईसी लगा हुआ है जो कि सिंगल सप्लाई पे ये वर्क करता है। और यहाँ पे एक पैंतालीस अंठावन लो पास फिल्टर का सर्किट बनाया गया है, वो भी सिंगल सप्लाई पे ही काम करेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ब्रिज रेक्टिफायर बना हुआ है और एक यहाँ पे सिर्फ कैपेसिटर लगा हुआ है, जिससे क्या होगा कि सिंगल सप्लाई है। अगर डुअल सप्लाई रहता तो यहाँ पे मेन दो कैपेसिटर रहता, जिससे हमारा पॉजिटिव नेगेटिव और ग्राउंड हमारा सप्लाई बनता। लेकिन ये बोर्ड दोस्तों सिर्फ सिंगल सप्लाई पे चलता है। और दोस्तों इसमें ये खास बात यह है कि आप इसको 12 वोल्ट की बैटरी से भी चला सकते हो, क्योंकि ये डायरेक्ट 12 वोल्ट पे चल जाएगा, ठीक है। आपको इसमें कोई कनेक्टर या कन्वर्टर लगाने की ज़रूरत नहीं होगी। तो चलिए यहाँ पे हम थोड़ा इस आईसी के डिटेल्स के बारे में बता दें कि इसका जो सर्किट है किस प्रकार से बनाया गया है और कहाँ पे हमारा ऑडियो आउटपुट होता है, कहाँ पे ऑडियो इनपुट होता है, कहाँ पे हमारा सप्लाई होता है और कहाँ पे हमारा सब वूफर का कंट्रोल का पोटेंशियोमीटर लगेगा। तो चलिए बैक साइड में हम देख लेते हैं कि यहाँ पे दो जब आईसी लगा हुआ है तो एक आईसी को Bridge Mode किया गया है, जिससे हम सिर्फ सब वूफर को कंट्रोल करेंगे। अगर आप बासठ तिरासी का Bridge Mode नहीं करना जानते हैं तो उसका उसका भी वीडियो मेरे चैनल में बना हुआ है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं कि किस प्रकार से डुअल चैनल बासठ तिरासी को सिंगल चैनल Bridge Mode बना सकते हैं। तो ये ठीक Bridge Mode पर यहाँ पे काम किया गया है इस सर्किट पे। तो यहाँ पे सिर्फ हम सब वूफर को लगाएंगे और जो दूसरा आईसी है ये हमारा डुअल चैनल है, जिससे हम लेफ्ट और राइट का जो है इस पर स्पीकर, सैटेलाइट स्पीकर को कनेक्ट करेंगे, ठीक है। और जो हम सप्लाई देंगे दोस्तों, इसमें आप जीरो बारह तीन एम्पियर का ट्रांसफार्मर लगा सकते हो। तो यहाँ पे जो दो पॉइंट आपको दिख रहा है दोस्तों, ये टी आर एफ ये ट्रांसफार्मर का है। तो ये दोनों जो आप यहाँ पे जो दो होल है, यहाँ पे हम जीरो बारह ट्रांसफार्मर का सप्लाई देंगे। अगर आप डायरेक्ट बैटरी से इसको चलाना चाहते हो तो आप यहाँ पे माइनस और प्लस, जहाँ पे मेन कैपेसिटर है, तो डायरेक्ट अगर हम बैटरी से देंगे तो उसमें ब्रिज रेक्टिफायर की कोई ज़रूरत नहीं है। डायरेक्ट बैटरी का जो दो वायर होता है, माइनस को यहाँ प्लस को यहाँ लगा देंगे तो ये हमारा काम कर जाएगा। और उसके बाद जो दोस्तों हमारा जो स्पीकर आउटपुट होगा, तो स्पीकर आउटपुट का जो हमारा पॉइंट है ये वाला है C one C N one ये वाला है। तो ये वाला आईसी से हमारा डायरेक्ट आउटपुट होता है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये एक कैपेसिटर यहाँ पे लगा हुआ है और ये पिन यहाँ पे जाता है। फिर यहाँ पे जो दूसरा नंबर पिन है उसमें से यहाँ पे आता है और यहाँ से एक जंपर लगा के यहाँ से इसमें आता है। तो ये दोनों हमारा आउटपुट हो जाएगा लेफ्ट राइट।
उसके बाद यहाँ पे जस्ट नीचे इसके देख लेते तीन पॉइंट हमें मिलता है सी एन टू। यहाँ पे हम ऑडियो इनपुट देंगे, चाहे तो आप ब्लूटूथ यहाँ लगा सकते हो, ऑडियो रिसीवर लगा सकते हो, three point five M M jack लगा सकते हो जो डायरेक्ट मोबाइल से चला सकते हो। आप किसी भी तरीक़ा से ऑडियो इनपुट का सोर्स यहाँ पे दे सकते हो, ठीक। और जस्ट इसके यहाँ पे जो कि इस पॉइंट का नाम है C N three, C N three पे हम ये तीन पिन बने हुए हैं, जिसमें यहाँ पे आपको बेस को कंट्रोल करने के लिए पोटेंशियोमीटर लगा हुआ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम पोटेंशियोमीटर लगाएंगे बेस कंट्रोल करने के लिए। तो यहाँ पे इस प्रकार से इस बोर्ड का डिटेल्स है। तो चलिए हम यहाँ पे इसका फटाफट कनेक्शन करते हैं। तो यहाँ पे हम कनेक्शन करेंगे। तो कनेक्शन सबसे पहले हम इस पोटेंशियोमीटर का करेंगे, जो कि साउंड कंट्रोल करने के लिए मैं यहाँ पे करूँगा। तो पोटेंशियोमीटर का जो डुअल चैनल है कुछ इस प्रकार से ले लेंगे और यहाँ पे जो तीन नंबर पिन है उसको हम यहाँ पे दोनों के एक साथ शॉर्ट करके ग्राउंड कर देंगे। और उसके बाद जो हम ऑडियो इनपुट देंगे दोस्तों, उसके लिए मैं एक कनेक्टर यूज करने वाला हूँ। तो इस कनेक्ट कनेक्टर का जो बीच वाला है दोस्तों ये ग्राउंड है, बाकी हमारा जो साइड वाला दोनों है रेड और ब्राउन करके, ये दोनों हमारा मेन ऑडियो इनपुट होगा। तो इसको हम इस पोटेंशियोमीटर में कनेक्शन कर देते हैं। यहाँ पे जो पहला नंबर पिन है उसमें हम इस दोनों का कनेक्शन कर देते हैं। ये कोई ज़रूरी नहीं है दोस्तों कि जो ब्राउन वाला है ऊपर ही होना चाहिए और रेड वाला नीचे, आप चाहे तो ऊपर नीचे भी दे सकते हो। ऑडियो इनपुट में इसमें कोई फिक्स नहीं है, बस ग्राउंड को आपको ध्यान रखना है कि ग्राउंड का वायर जो हमारा ग्राउंड के साथ ही कनेक्टेड हो। तो मैं यहाँ पे ग्राउंड का वायर ग्राउंड के साथ मैंने कनेक्ट कर दिया है इस प्रकार से, और यहाँ पे रहा मेरा कनेक्टर, ठीक है। तो इस प्रकार से कर लेना है और तीन वायर लेना है और दो वायर तो हम बीच वाले पिन से निकालेंगे और एक वायर ग्राउंड से निकालेंगे, ठीक है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे पोटेंशियोमीटर के बीच वाले से दो वायर और एक ग्राउंड के साथ मैंने वायर निकाल दिया है, जो कि तीन वायर हमारा यहाँ पे आउटपुट होगा। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे आपको बताया था कि यहाँ पे सी एन टू जो हमारा जैक है वो हमारा ऑडियो इनपुट है। तो यहाँ पे ऑडियो इनपुट में देख सकते हैं बीच वाला जो दोस्तों हमारा ग्राउंड है, बाकी ये दोनों हमारा लेफ्ट राइट है। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था इस पोटेंशियोमीटर का जो दोनों बीच वाला वायर है हमारा लेफ्ट राइट है, और जो हमारा दो पिन यहाँ पे एक साथ शॉर्ट है जो कि ग्राउंड है वो हमारा बीच वाला वायर होता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इस तीनों को, मैं यहाँ पे इसको लेफ्ट राइट और ग्राउंड को मैं यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे लेफ्ट राइट और बीच वाला ग्राउंड यहाँ पे मैंने ऑडियो इनपुट का कनेक्शन कर दिया है और यहाँ पे ये हो गया मेरा ऑडियो इनपुट का। अब हम इसमें बेस कंट्रोल का कनेक्शन करेंगे। तो मैं यहाँ पे ये बेस कंट्रोल के लिए मैं यहाँ पे ये सौ के का ये पोटेंशियोमीटर यूज कर रहा हूँ और ये भी हमारा फोर्टी सेवन के का है। तो आप इसमें सौ के भी ले सकते हो, अगर आपके पास फोर्टी सेवन के है तो आप यही यूज करें, अगर नहीं है तो सौ के यूज करें। और यहाँ पे हम इसमें से तीन वायर निकाल लेते हैं।
तो यहाँ पर मैंने तीन वायर निकाल लिया इस पोटेंशियोमीटर से और यहाँ पे कनेक्शन करना है। पहले ग्राउंड वाला का कनेक्शन करेंगे और बीच वाला हमारा आउटपुट और ये ऑरेंज वाला हमारा ऑडियो इनपुट। तो डायरेक्ट हम इसको प्रिंट के ज़रिए मैं यहाँ पे इसको कनेक्ट कर दे रहा हूँ, जैसे जैसे इसका प्रिंट है। तो सबसे पहले ये ग्राउंड वाला प्रिंट हमारा मिलता है, तो ग्राउंड के साथ हो गया। और यहाँ पे हमारा लो पास फिल्टर आउटपुट करता है जो कि आईसी पे जाएगा, और यहाँ पे हमारा लो पास फिल्टर इनपुट होगा जो कि पोटेंशियोमीटर में जाएगा और ये कंट्रोल करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो चुका है। तो दोस्तों हमारा यहाँ पे साउंड के लिए और यहाँ पे बेस के लिए यहाँ पे हमारा दोनों कंट्रोल हमारा इसमें हो चुका है। अब हम इसमें ऑडियो आउटपुट का कनेक्शन करेंगे। तो ऑडियो आउटपुट का कनेक्शन करने के लिए दोस्तों मैं यहाँ पे एक ऑडियो सॉकेट का यूज करने वाला हूँ। तो ये दोनों ऑडियो सॉकेट का जो माइनस वाला पॉइंट है दोस्तों, जो कि नेगेटिव है, उसको हम एक साथ जोड़ लेंगे। और एक साथ जोड़ने के बाद मैंने आपको बताया था यहाँ से ऑडियो आउटपुट होता है, तो बीच वाला पिन जो दोस्तों हमारा ग्राउंड है तो उसको हम ग्राउंड के साथ यहाँ पे कनेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे ग्राउंड के साथ। और जो हमारा मेन चैनल बचा लेफ्ट और राइट, उसको मैं यहाँ पे कर दूँगा कनेक्ट। यहाँ पे एक चैनल को यहाँ पे कर दूँगा और दूसरे चैनल को इसके बगल में कर दूँगा, ठीक है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे जो ग्राउंड वाला था उसको मैंने यहाँ से हटा के यहाँ पे इसलिए किया क्योंकि इसका प्रिंट भी यहाँ पे आता है। अगर मैं यहाँ पे करता तो हो सकता है एक दूसरे में शॉर्ट लग जाए, इसलिए मैंने यहाँ से इसको अलग कनेक्ट कर दिया, ठीक है। तो ये हो चुका हमारा ऑडियो आउटपुट का। तो चलिए अब हम इसमें कनेक्ट करते हैं सब वूफर को। तो सब वूफर को कनेक्ट मैं यहाँ पे करूँगा दोस्तों। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो हमारा आईसी है ये सब वूफर को यहाँ पे ये यहाँ पे आउटपुट करता है, ये Bridge Mode पे है। तो हम क्या करेंगे, इधर से हम दूसरे नंबर पिन से यहाँ पे कनेक्शन करेंगे, इधर से दो नंबर पिन से कनेक्ट करके यहाँ पे करेंगे एक पिन को, और इधर से तीन नंबर पिन जो है उसमें कनेक्ट करेंगे। यहाँ पे हमारा ऑडियो आउटपुट होता है जो, जो कि हमारा यहाँ पे सब वूफर आउटपुट करेगा। तो हम इस इधर से तीन नंबर पिन में कनेक्शन करेंगे और इधर से दो नंबर पिन में कनेक्शन कर देंगे। तो ये हमारा हो गया सब वूफर का। देख सकते हैं किस प्रकार से मैंने कौन से पिन में मैंने कनेक्ट किया है, ठीक है। इस प्रकार से आपको कर लेना है। तो ये हो चुका हमारा सब वूफर का। और इसमें हम जो है स्पीकर कनेक्ट कर लेते हैं जो कि सैटेलाइट स्पीकर है। तो मैं यहाँ पे पाँच इंच का एक स्पीकर यूज कर रहा हूँ, लेकिन आपको जो है तीन इंच का स्पीकर यूज करना है जो कि सैटेलाइट स्पीकर होम थिएटर में यूज होता है। तो आपको यहाँ पे चार इंच का सब वूफर यूज करना है और यहाँ पे तीन इंच का दो सैटेलाइट स्पीकर यूज करना है। मैं यहाँ पे आपको चेक करने के लिए मैं ऐसा दिखा रहा हूँ, नहीं तो आप नॉर्मली ऐसा दो स्पीकर यूज करें। ऐसे ही इसका जो वाटेज होता है दोस्तों बहुत कम होता है। अगर आप इसको चलाओगे पाँच इंच का तो ये हो सकता है कि ज़्यादा देर ना चले आपका ये ठीक है, तो मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। तो चलिए अब हम इसमें अठहत्तर जीरो पाँच का भी कनेक्शन कर देता हूँ। तो यहाँ पे रहा मेरा अठहत्तर जीरो पाँच वोल्टेज रेगुलेटर, तो मैं यहाँ पे इसको कर दूँगा इस पिन के साथ। यहाँ पे हमारा सप्लाई आएगा बारह वोल्ट, तो मैं यहीं पे कर दूँगा इसको। ठीक है, यहाँ पे कर दिया है। और उसके बाद मैं इसमें कनेक्टर एक लगाऊंगा, जो कि मैं इसमें डायरेक्ट बारह वोल्ट देने वाला हूँ। तो बारह वोल्ट देने के लिए दोस्तों मैं डायरेक्ट यहाँ से कैपेसिटर के पास में इसको कनेक्ट कर दूंगा, सप्लाई का कनेक्टर जो देख सकते हैं यहाँ पे ये वाला है। तो इसमें हम सप्लाई देंगे और चेक करेंगे कि ये जो हमारा अठहत्तर जीरो पाँच है यहाँ पे वोल्टेज बना रहा है कि नहीं बना रहा है। क्योंकि अगर ऐसे लगा देंगे तो हो सकता है अठहत्तर जीरो पाँच हमारा ख़राब है या सही है, इसको चेक करके उसके बाद हम इसमें लगाएंगे। तो चलिए हम इसमें सप्लाई देते हैं और चेक करते हैं। और दोस्तों मैंने यहाँ पे ये ग्राउंड, ये, ये जो वायर जोड़ रहा हूँ ये मैं एक ग्राउंड से ले रहा हूँ ताकि इसमें हमिंग जो है कम है। देख सकते हैं अब ये हमिंग नहीं हो रहा है। मैंने ये ग्राउंड के साथ मैंने हर एम्पलीफायर के साथ कनेक्ट करता हूँ। तो चलिए हम यहाँ पे इसको चेक कर लेते हैं सप्लाई को। तो ठीक हमारा यहाँ पे पाँच वोल्ट आउटपुट कर रहा है। उसके बाद मैं यहाँ पे इस कनेक्टर का जो है, प्लस वाला पॉइंट मैं यहाँ पे लगा दूंगा और ग्राउंड वाला को ग्राउंड के साथ ही कनेक्ट कर देंगे यहाँ पे इस प्रकार से। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं अठहत्तर जीरो पाँच का मैंने कनेक्शन किस प्रकार से किया है यहाँ पे। ठीक, तो चलिए अब हम इसको चेक करते हैं कि हमारा किस प्रकार से काम करता है। तो मैं यहाँ पे अब इसमें सप्लाई दे रहा हूँ और अब हम इस कार्ड में सप्लाई देते हैं। और दोस्तों ये कार्ड मैंने होम मेड बनाया हुआ है, अगर आप इसका भी वीडियो देखना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं कि मैंने इसको किस प्रकार से बनाया हुआ है। तो मैंने यहाँ पे सप्लाई दे दिया है और यहाँ पे ये सप्लाई आ चुका है और ये ब्लूटूथ मोड पे है। मैं इसको ऑक्स मोड पे यहाँ पे ये एफएम मोड पे हमारा चल चुका है। अब मैं यहाँ पे ऑडियो इनपुट इसमें दे रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पे ऑडियो इनपुट दे दिया है दोस्तों। तो चलिए अब हम इसमें यूएसबी लगाते हैं और चेक करते हैं इसका साउंड। मैंने इसमें यूएसबी लगा दिया है और यहाँ पे हमारा सॉन्ग प्ले हो चुका है। यहाँ पे रहा मेरा वॉल्यूम।
तो दोस्तों ये हमारा बहुत अच्छा काम कर रहा है और इस प्रकार से आप बासठ तिरासी Home Theater Board का कंप्लीट वायरिंग कर सकते हो। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।